Hi guys, welcome back to my channel इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to add hashtags to your videos आपको अपनी वीडियो पे hashtag कैसे add करने हैं वो मैं आपको समझाऊंगा तो ज़्यादा कुछ नहीं है आपको simply अपनी वीडियो पे जिस पे आप डालना चाहते हैं hashtag उसके edit page पे आजाना है और title या फिर description में वो tags डाल देने हैं कुछ चीजें जो दिहन में रखनी हैं वो ये हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा tags डालने की कोशिस ना करें क्यूंकि 15 से ज़्यादा tags अगर आप अपनी वीडियो में डालेंगे तो YouTube उन सभी tags को इगनौर कर देगा सबसे पहली बात और make sure आपके tags बहुत ज़्यादा relevant हों जो आपके वीडियो का content है उससे अगर आप मेरे tags देखेंगे तो मैं usually description में डालता हूँ end of the description जैसे आप देख पा रहे हैं ये तीन tags डाल रखे हैं at max वैसे भी तीन tags ही visible रहते हैं आपने अगर ज़्यादा tags जाले हैं लेट से 10 tags जाले हैं तो जब YouTube पे कोई आपकी वीडियो देखेगा तो पहले वाले तीन tags ही visible रहेंगे मेरी preference ये रहती है कि मैं सिरफ तीन ही tags डालूँ वीडियो में और वह मैं end of description डालता हूँ आप कहीं भी डाल सकते हैं बहले ही वह title में डाल दें या फिर description में कहीं भी start में end में या middle में कहीं पे डालें बस ध्यान इतना रखना है कि तीन से जादा tags जो होंगे वह visible नहीं होंगे आपके किसी भी YouTube वीडियो पे और YouTube वीडियो के जो starting के तीन tags होंगे वही visible होंगे इसके बारे में काफी details में आप official help page पे पड़ सकते हैं link में description में mention कर दूँगा जहाँ पे इन्होंने mention किया कि अगर आप 15 से जादा hashtags डालेंगे तो आपकी वीडियो पे कोई भी tag visible नहीं होगा और एक चीज जो इन्होंने mention किया कि आपके hashtags में space नहीं होना चाहिए आप मेरी भी वीडियो की description में देखेंगे तो जो मैं hashtags डाले हैं यहाँ पर उसमें कोई spaces नहीं है जैसे कोई hashtag बना है तो तिन words से bulk changes is made of two words bulk and changes तो इसके बीच में अगर मैं space डालूँगा अगर space डालूँगा तो यह bulk वाला जो tag है वो अलग से work करेगा जबकि changes नाम से कोई tag आएगा ही नहीं तो यह हम नहीं चाते तो हम spaces नहीं डालेंगे ऐसे आप यह देख सकते है new youtube studio यह तीन words से बना है तो मैंने किसी भी word के बाद new के बाद भी space नहीं डाली यूट्यूब के बाद भी space नहीं डाली और as such इसको मैंने रखा है यहां पर अगर आप इस video को देखेंगे मेरी यहां पर जैसे यह video मैंने खोल रखी है वही video है और इसकी description के नीची अगर जाएंगे जैसे यहां पर दिख रहा है तो यह आपको तीन वही hashtags visible होंगे अब इन hashtags का फाइदा यह रहता है कि यह as hyperlink work करते है hyperlink से मतलब यह है कि अगर मैं इस पर click करूँगा तो इसे relevant सभी videos खुल जाएंगी जैसे आप देख पा रहे है new youtube studio hashtag से relevant सभी videos दिखने लगी यहां पर यहां पर मेरी भी कुछ videos दिख रही है जैसे आप देख पा रहे है तो और लोगों न भी अगर इस hashtag को use किया होगा तो उसे relevant videos उनको दिखेंगी और similarly यह work करेगा और help करेगा आपके views बढ़वाने में तो hopefully आपको समझ आ गया होगा कि आपको hashtag कैसे डालने हैं क्या use case है इनका तो अगर यह video पसंद आई है तो इस video को like कर दीजिए और make sure to subscribe to my channel so that you get notifications जब भी मैं नई video upload करता रहूँ मिलते हैं अगली वीडियो में till then bye bye